हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं chapter number five complex numbers and quadratic equation. इसका कुछ बेसिक्स पार्ट्स हम यहाँ पे इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जो कि हमारी फर्स्ट एक्सरसाइज में यूज होगा। जिसको ये समझ में आ गया, ये मान लीजिए कि फर्स्ट एक्सरसाइज आपको अच्छे से क्लियर हो गई, तो आप इस पर थोड़ा सा फोकस कीजिए, अच्छे से कंसंट्रेशन के साथ आप इसको सीखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो, हमारा जो चैप्टर है वो टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, कॉम्प्लेक्स नंबर्स और Quadratic Equation. ये होते क्या हैं? अब Quadratic Equation के बारे में तो आपने क्लास टेंथ के अंदर बहुत अच्छे से पढ़ा है। अब जैसे अब हमारी कोई भी इक्वेशन होती है, क्वाड्रेटिक कैसे बोली जाती है? A x square plus b x plus c की फॉर्म में अगर कोई इक्वेशन है तो उसको हम क्या बोलते हैं? Quadratic Equation, क्योंकि इसकी डिग्री क्या होती है? हाईएस्ट डिग्री टू होती है। ठीक है, अब इसके फैक्टर फाइंड आउट करने हो, एक तो फैक्टर फाइंड आउट हम नॉर्मली कर लेते हैं इसको मिडल द स्प्लिटिंग टर्म से या स्प्लिटिंग द मिडल टर्म से, कैसे भी लिखा जाता है वो। और दूसरा मेथड जो होता है वो हमारा क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है d equal to b square minus four a c. ये इससे भी हम फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। और कंडीशन क्या होती थी हमारी, b square minus four a c जो है, b square minus four a c greater than zero होना चाहिए, तभी हम उसके रूट फाइंड आउट कर सकते थे, रियल रूट्स। ठीक है, अब बात आती है अगर हमारा b square minus four a c less than zero हो, मीन्स नेगेटिव वैल्यू हो, तो हम रूट किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। अब टेंथ क्लास में तो हम फाइंड आउट करते नहीं थे रूट इनके, हम ये लिख देते कि रियल रूट्स जो हैं पॉसिबल नहीं है। अब देखो एक और एग्जांपल लेते हैं। एक तो ये कंडीशन होगी b square minus four a c less than zero हो, या फिर अब देखो अगर मान लिया हमारे पास गिवन हो x square minus four equal to zero, इसके रूट फाइंड आउट करने हो, आप इजीली फाइंड आउट कर लोगे। X square equal to four किया, एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया अंडर रूट फोर, और फोर का रूट करेंगे तो क्या आ जाएगा प्लस माइनस टू। नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यू पॉसिबल होती है किसी का रूट करते हैं तब, ठीक है, क्योंकि इसका कंप्लीट स्क्वायर दोबारा करेंगे तो दोबारा फोर ही आएगा, प्लस टू का करो तब भी फोर आएगा, माइनस टू का करो तब भी फोर आएगा, इसके तो रूट निकल गए। अगर मान लिया मैं दे दूं x square plus four equal to zero, अब क्या होगा? अब देखो आप यहां पे क्या करोगे, x square equal to four को राइट साइड लेके गए तो minus four, x is equal to क्या हो जाएगा under root minus four plus minus. अब भाई रूट के अंदर नेगेटिव टर्म आ गई, नेगेटिव टर्म जैसे ही आती है आप ये सोचते हो कि इसका तो रूट पॉसिबल है ही नहीं, भाई बिल्कुल नहीं होता, हमने पढ़ा है टेंथ क्लास तक। बट अब इलेवेंथ क्लास में हम देखेंगे कि नेगेटिव टर्म का भी रूट किस तरीके से फाइंड आउट किया जाता है। वो सब चीज़ें हमारी किसके अंदर आएंगी, कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर। I hope आपको समझ में आई है बात, क्या करने वाले हैं हम इस चैप्टर के अंदर। तो चलिए देखते हैं आगे क्या है।
अब हम पढ़ेंगे अपना कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में। अब कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ने से पहले आपको पता है कि जो हमारे नेचुरल नंबर होते हैं, साइड में लिख लेता हूं मैं यहाँ पे, नेचुरल जो नंबर होते हैं वो क्या होते हैं। जो हमारा फर्स्ट चैप्टर था टेंथ क्लास का, उसके अंदर मैंने इंट्रोडक्शन में भी बताया था one two three four up to infinity, ये वैल्यूज जो होती है हमारी नेचुरल नंबर के अंदर आती हैं। होल नंबर्स क्या होते हैं, जिसके अंदर जीरो भी इंक्लूड हो जाए, means zero one two three up to infinity. ठीक है, इंटीजर वैल्यू कौन सी होती है हमारी, इंटीजर होती है हमारी zero plus minus one plus minus two, इस तरीके से। क्लियर है आपको। और उसके बाद रैशनल नंबर, इरेशनल नंबर के बारे में भी आपको पता है। रैशनल नंबर कौन से होते हैं हमारे, जो p बाई क्यू की फॉर्म में लिखे जाएं और क्यू क्या हो, not equal to zero, means Q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, वो हमारे क्या कहलाएंगे, रैशनल नंबर। और जिस नंबर को हम p बाई क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते उसको हम क्या कहेंगे, इरेशनल नंबर। क्लियर है, ये चीजें आपको पता है। अब बात आती है हमारी कॉम्प्लेक्स नंबर की। अब कॉम्प्लेक्स नंबर होता क्या है? कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है वो कॉम्बिनेशन ऑफ रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर होता है। पहले डेफिनेशन लिखते हैं, it is a combination of combination of real number and imaginary number, imaginary number. अब भाई देखो यहाँ पे क्या है, रियल नंबर टर्म तो आपको पता है, जैसे टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, इन्फिनिटी तक, ये सब क्या कहलाएंगे हमारी रियल नंबर्स। रियल नंबर की डेफिनेशन भी पता है, ये सब रियल नंबर्स हैं हमारे। अब मेन जो नई चीज आई है आपके सामने वो आई है इमेजिनरी नंबर क्या होता है। अब ये चीज आपको समझनी है बस। रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर का कॉम्बिनेशन क्या कहलाएगा, कॉम्प्लेक्स नंबर। अब इमेजिनरी नंबर होता क्या है वो देख लीजिए। अब देखो रूट के अंदर कोई भी हमारी नेगेटिव टर्म हो, जैसे माइनस का फाइव आ गया, या फिर रूट माइनस सेवन आ गया, रूट माइनस थ्री आ गया, ये सब क्या है हमारे इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर्स। समझ में आई बात? अब इसको लिखा कैसे जाता है, नेगेटिव टर्म का रूट किस तरीके से निकाल, निकाला जाता है वो सीखते हैं हम। अब देखो यहाँ पे ना हम देखो मान लिया माइनस रूट फाइव का निकाल लो या माइनस रूट थ्री का, किसी का भी ले लो। जैसे माइनस रूट थ्री का हमने रूट फाइंड आउट करना है, तो क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, माइनस का वन मल्टीप्लाई रूट थ्री। बस ध्यान से समझो एक चीज, क्या माइनस थ्री को मैं माइनस वन इंटू थ्री लिख सकता हूं? कोई दिक्कत नहीं है, माइनस वन की थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, सेम टर्म आनी है हमारी। और इसको मैं फर्दर डिवाइड करके ऐसे लिख सकता हूं, under root minus one multiply में अंडर रूट थ्री। ये चीज समझनी है बस आपको, ये चीज समझ में आ गई तो क्लियर है, बस बिल्कुल सिंपल सा स्टेप है वैसे। अब देखो अंडर रूट माइनस वन, जो अंडर रूट माइनस वन जो होता है वो किसके इक्वल होता है हमारा आई।
इसको कहते हैं हम ओइटा। क्या होता है ये? Iota, I O T A. Under root minus one को हम आई से डिनोट करते हैं। अब रूट को उस तरफ लेके जाएंगे तो minus one is equal to क्या हो जाएगा, आई का स्क्वायर। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, मोस्ट वीआईपी चीज है इस चैप्टर की, कि आयोटा जो होता है वो अंडर रूट माइनस वन के इक्वल होता है और आयोटा का स्क्वायर जो होता है वो माइनस वन के इक्वल होता है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब यहाँ पे देखो इसको क्या लिखेंगे, अंडर रूट माइनस को माइनस वन को किससे डिनोट कर सकते हैं हम, आई से, तो आई आ गया यहाँ पे, और अंडर रूट थ्री ये आ गया हमारा किसी भी नेगेटिव वैल्यू का रूट। इस तरीके से निकाला जाता है। समझ में आ गया? तो ये जो आया है मेरा, ये क्या आया है, imaginary number, imaginary number. I hope यहां तक आपको कोई भी डाउट नहीं होगा, सारे डाउट आपके अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं कि कॉम्प्लेक्स नंबर को लिखा कैसे जाता है, बनाया कैसे जाता है। जो हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर होता है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल जेड से। ठीक है, ये होता है z equal to A plus iota B. अब यहां पे a जो होता है वो होता है हमारा रियल नंबर, और जिसके साथ भी आयोटा आ गया वो होता है हमारा इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर। और जो ये z आएगा, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ये कहलाएगा हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर। समझ में आ गया आपको बिल्कुल अच्छे से? Z is equal to A plus iota B, इसका मतलब क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर जो होता है रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर का कॉम्बिनेशन, जिसके साथ आयोटा मिल जाए या फिर रूट के अंदर नेगेटिव टर्म मिल जाए, वो हमारी इमेजिनरी नंबर कहलाएगी। I hope आपको समझ में आ गया। एग्जाम्पल दे देता हूं मैं यहाँ पे एक। मान लिया आपके पास कोई टर्म है z is equal to two plus three iota, या फिर इस तरीके से भी लिख सकते हैं फोर प्लस फाइव आयोटा, या फिर सेवन प्लस आयोटा नाइन, ऐसे भी लिखा जा सकता है। ये सब क्या कहलाएंगे हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर, क्योंकि इनके अंदर देखो ये रियल नंबर हो गए और ये हमारे क्या हो गए इमेजिनरी नंबर, इनके कॉम्बिनेशन क्या कहलाएंगे हमारे कॉम्प्लेक्स नंबर। समझ में आ चुकी है आपको बेसिक जो चीजें थी। अब सीखते हैं भाई एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर किस तरीके से की जाती है। वो चीज अगर आपको समझ में आ गई तो पूरी की पूरी एक्सरसाइज आपकी क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले सीखते हैं एडिशन। एडिशन हम किस तरीके से करेंगे, तो यहाँ पे हम एग्जांपल ले लेते हैं, एक कॉम्प्लेक्स नंबर ले लिया z1, मान लिया क्या है टू प्लस थ्री आयोटा। एक z2 है हमारा, मान लिया वो क्या है थ्री प्लस फोर आयोटा। कोई और एग्जाम्पल भी ले सकते हो, आपकी मर्जी है। अब मुझे चाहिए z is equal to Z one plus Z two.
तो कैसे किया जाए, देखो z1 क्या है, टू प्लस थ्री आर्टा प्लस में थ्री प्लस जेड टू की वैल्यू रखेंगे फोर आर्टा। अब इसके अंदर क्या होता है, रियल वैल्यू के अंदर तो रियल वैल्यू ऐड होती है और इमेजिनरी वैल्यू के अंदर इमेजिनरी वैल्यू ऐड होगी। ऐसे ही सब्ट्रैक्शन के अंदर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टू रियल है, थ्री भी रियल है, टू और थ्री क्या हो गया फाइव, प्लस में थ्री और फोर क्या हो गया, ऐड किया तो सेवन, सेवन आर्टा। तो जेड जो आ गया, इनका एडिशन जो आ गया वो ये आ गया। समझ में आ गई बात। अब बात करते हैं अपनी सब्ट्रैक्शन की। अब सब्ट्रैक्शन कैसे किया जाए, सब्ट्रैक्शन सीख लेते हैं। सब्ट्रैक्शन मान लिया z is equal to मुझे चाहिए z two minus z one. क्या चाहिए, z two minus z one. तो z2 की वैल्यू रखो थ्री प्लस फोर आर्टा, ब्रैकेट में डाल लो माइनस जेड वन की वैल्यू क्या है टू प्लस थ्री आर्टा। इसको सिंप्लीफाई करो, थ्री प्लस फोर आर्टा माइनस अंदर लेके जाएंगे तो माइनस का टू माइनस का थ्री आर्टा। इसको सिंप्लीफाई करो, थ्री में से टू गया वन, फोर आर्टा में से थ्री आर्टा गया तो प्लस का आर्टा। वन आर्टा लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा सिंपली आई लिख दो। तो ये आ गया मेरा subtraction of two number. Clear है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की। ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान से सीखनी है। अब सीखते हैं मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन किस तरीके से की जाती है। मान लिया हमारे पास नंबर जो थे वो यही है, z one is equal to two plus three iota और जेड टू जो है हमारा वो है थ्री प्लस फोर आर्टा। अब मल्टीप्लिकेशन करनी है हमने z is equal to z one into z two. तो कैसे करेंगे, two plus three iota bracket में थ्री प्लस फोर आर्टा। अब जैसे हम पहले करते आए थे ना, जैसे टेंथ क्लास में करते थे, जैसे टू एक्स प्लस थ्री की थ्री एक्स प्लस फोर के साथ मल्टीप्लाई करते थे। पहले टू एक्स की इसके साथ करो, फिर इसके साथ, फिर थ्री की इसके साथ भी, इसके साथ भी, ऐसे ही करना है बस। इसके अंदर भी बस सेम प्रोसीजर को फॉलो करना है। तो टू की पहले किसके साथ करेंगे, थ्री के साथ, फिर टू की किससे करेंगे, फोर आर्टा के साथ, फिर थ्री आर्टा की थ्री से और थ्री आर्टा की फोर आर्टा से। जो भी सिंबल है बीच में वो यूज कर लेंगे। देखो टू की थ्री से की सिक्स, टू की फोर आर्टा से की तो प्लस का साइन आएगा एट आर्टा, थ्री आर्टा की थ्री से की तो प्लस का नाइन आर्टा, प्लस में थ्री फोर जा ट्वेल्व, और आर्टा और आयोटा की मल्टीप्लिकेशन जो होगी वो आयोटा का स्क्वायर। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं। सिक्स प्लस, ये देखो सेम टर्म है, नाइन और एट क्या हो गया सेवनटीन आर्टा, अब यहाँ पे देखो आयोटा स्क्वायर किसके इक्वल होता है हमारा, माइनस वन के इक्वल। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और मैंने पीछे भी बताया था कि और अंडर रूट माइनस वन किसके इक्वल होता है, आयोटा के इक्वल। ये चीज आपको याद होनी चाहिए। अब यहाँ पे आयोटा स्क्वायर आया तो उसकी वैल्यू माइनस वन होती है, यहाँ माइनस वन पुट करेंगे तो ट्वेल्व की माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व, ऐड मत कर देना कहीं इसको ट्वेल्व माइनस वन कर दो, इलेवन लिख दो, मल्टीप्लीकेशन में है, ट्वेल्व की माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व, तो यहाँ आएगा माइनस का ट्वेल्व। ये किसके इक्वल बन गया, माइनस ट्वेल्व में से सिक्स का माइनस का सिक्स प्लस में सेवनटीन आयोटा। ये आ गया मेरा multiplication of a two number, two complex number. समझ में आ गई होगी मल्टीप्लीकेशन भी। नेक्स्ट बात करते हैं अपनी डिवीजन की। अब डिवीजन और सीख लेते हैं किस तरीके से हम डिवीजन करेंगे। मान लिया z is equal to Z one by Z two करना है, तो z1 क्या था हमारे पास, टू प्लस थ्री आयोटा, और z2 क्या था, थ्री प्लस फोर आयोटा। अब भाई डिवीजन तो ये होगी, कुछ भी कैंसिल आउट नहीं हो रहा है, बट आपको क्या ध्यान रखना है, जैसे हम टेंथ के अंदर भी सीख के आए हैं और थर्ड और सेकंड चैप्टर के अंदर भी था, अगर हमारा डिनोमिनेटर में रूट की टर्म होती है तो उसको हम रेशनलाइज करके डिनोमिनेटर से रूट को हटा देते हैं। तो यहाँ पे भी हमें क्या करना है, डिनोमिनेटर में कभी भी आयोटा नहीं रहना चाहिए हमारा। तो अब क्या किया जाए भाई, अब आयोटा को हम कैसे रिमूव करेंगे? रिमूव करने का बिल्कुल एक सिंपल सा तरीका है, रेशनलाइजेशन की तरीके से ही हम क्या करेंगे, नीचे वाली टर्म को मल्टीप्लाई भी कर दो और डिवाइड भी कर दो। तो यहाँ पे प्लस है तो साइन चेंज करके three minus four iota upon में थ्री माइनस फोर आयोटा। समझ में आ गई बात? ऊपर इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों की मल्टीप्लाई देखो, पहले टू की थ्री के साथ की तो क्या आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू की फोर के साथ की तो माइनस का एट आयोटा, थ्री आयोटा की थ्री से की तो प्लस का नाइन आयोटा, और थ्री की और फोर से की तो थ्री फोर जा ट्वेल्व माइनस का ट्वेल्व आयोटा स्क्वायर। ऊपर की मल्टीप्लीकेशन समझ में आ गई आपको। नीचे देख लेते हैं, नीचे हमारा फॉर्मूला बन जाएगा a plus b a minus b, क्या होता है a square minus b square. तो क्या बन गया, थ्री का स्क्वायर माइनस में फोर आयोटा का स्क्वायर। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, यहाँ पे देखो सिक्स है, नाइन आयोटा में से एट आयोटा गया तो प्लस का आयोटा, आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, यहाँ माइनस वन पुट करेंगे तो प्लस का ट्वेल्व हो जाएगा, डिवाइड बाय, इसको सिंप्लीफाई करो फर्दर, थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस का साइन, फोर का स्क्वायर क्या होगा सिक्सटीन, और आयोटा का स्क्वायर आयोटा स्क्वायर।
ट्वेल्व और सिक्स क्या हो गया, एटीन प्लस आयोटा अपॉन में नाइन, और आयोटा का स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, माइनस वन और सिक्सटीन, माइनस सिक्सटीन की मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो प्लस सिक्सटीन, प्लस सिक्सटीन और नाइन क्या हो जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव। तो ये आ गया मेरा क्या, division of a two complex number. इसको सेपरेट करके भी लिख सकते हो, किस तरीके से, ऐसे एटीन बाय ट्वेंटी फाइव प्लस में आयोटा बाय ट्वेंटी फाइव, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर क्या होता है, real number plus imaginary number का सम। तो रियल नंबर तो ये बन गया हमारा, और इमेजिनरी नंबर जिसके साथ आई आता है वो इमेजिनरी नंबर हो गया। आई होप आपको समझ में आ गया है, यहां तक कोई भी डाउट नहीं होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब दो तीन और छोटी छोटी चीजें रह गई हमारी, वो सीख लेते हैं क्या है। अब देखो उसके लिए आपको छोटा सा बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए। जैसे मान लिया मेरे पास है कोई भी टर्म x की पावर टेन है, तो क्या मैं इसको इस तरीके से ब्रेक कर सकता हूं, x की पावर टू और किससे मल्टीप्लाई करूं कि ये टेन बन जाए, टू फाइव जा टेन, तो x की पावर टू इंटू फाइव मैं कर सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी चीज आपको क्या पता है, अगर मान लिया x की पावर फाइव है तो इसको मैं ब्रेक करके ऐसे लिख सकता हूं x की पावर टू इंटू एक्स की पावर थ्री, क्योंकि देखो दोनों के बेस सेम है, ये भी x है ये भी x है, तो पावर क्या हो जाएंगी ऐड, टू और थ्री फाइव, सेम टर्म आ जाएगी। ये चीजें आपको पता है अच्छे से। अब चलते हैं, हमें जिस बच्चे को ये अच्छे से पता है आगे की टर्म सीख लेते हैं हम। देखो अंडर रूट माइनस वन किसके इक्वल होता है, आयोटा के इक्वल, पता है हमें। और माइनस वन किसके इक्वल होता है, आयोटा स्क्वायर के। ये दो वैल्यू तो हमें पता है। अब अगर मान लो कोई हमें कह दे आयोटा क्यूब की वैल्यू बताना भाई, क्या वैल्यू होगी, तो आयोटा क्यूब की कैसे निकालें? आयोटा क्यूब की निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको ब्रेक करना पड़ेगा। कैसे, आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा में कर सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसकी पावर वन है, इसकी पावर टू, टू और वन थ्री। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, तो यहां पुट करूंगा मैं माइनस वन इंटू में आयोटा, और किसके इक्वल आ गया, माइनस का आयोटा के इक्वल। तो मतलब आई की पावर थ्री को मैं माइनस आयोटा भी बोल सकता हूं। समझ में आ गई? ये तो थी छोटी सी बात। अगर मान लिया आपके पास आ जाए कोई बड़ी टर्म, जैसे मान लिया आ गया, पहले थोड़ी सी बड़ी लेते हैं, आई की पावर फाइव, आयोटा की पावर फाइव। अब इसको कैसे करेंगे, करना क्या है ध्यान से सुनो बस। अगर यहां पे ओड वैल्यू आ जाए पावर में तो क्या करो, आयोटा की पावर टू, ये तो करना ही करना है, किससे मल्टीप्लाई करें कि इससे थोड़ी सी पहले पहुंच जाए हम। इससे पहले इवन टर्म क्या है, फोर, फोर पे पहुंचना है तो टू से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, टू टू जा फोर, और साथ में क्या बचेगा हमारा, एक आयोटा बच जाएगा।
ध्यान से देखो इसको, टू की पावर टू आइटा की पावर फोर हो जाएगा और एक और आइटा ऐड होगा तो आइटा की पावर फाइव। अभी दो तीन और एग्जाम्पल बताऊंगा मैं, जल्दबाजी नहीं करते, बिल्कुल अच्छे से समझेंगे। अब आइटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, ये आपको माइंड में रखनी है। तो माइनस वन की पावर क्या आ जाएगी, टू इंटू आइटा। अब माइनस वन का स्क्वायर करेंगे, इवन पावर है तो प्लस वन हो जाएगा, प्लस वन की आइटा से मल्टीप्लाई आइटा, तो आइटा की पावर फाइव की वैल्यू क्या आ गई, आइटा के इक्वल आ गई हमारी। समझ में आ गई आपको बात। अब लेते थोड़ी सी बड़ी टर्म, मान लिया आइटा की पावर हो टेन, इसको कैसे करें? अब भी पता था, मैंने बताया था सबसे पहले आइटा का स्क्वायर लिखेंगे, उसको किससे मल्टीप्लाई करें कि इसके पास ये तो इवन है तो सीधा पहुंच जाएंगे हम फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, फाइव टू जा टेन। देखो अब आइटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन पुट कर दी, उसकी पावर फाइव। अब पावर ओड है तो माइनस वन का माइनस वन ही रहेगा, ये चीज आपको पता है। ओड पावर हो तो माइनस वन का माइनस वन रहेगा, इवन पावर होती तो क्या हो जाता, माइनस वन का प्लस वन हो जाता। ठीक है, अब थोड़ी सी और बड़ी टर्म ले लेते हैं। मान लिया आपके पास आ जाए आई की पावर ट्वेंटी नाइन, भाई बड़ी टर्म है, देख के डरना नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी बात है। ट्वेंटी नाइन से पहली इवन टर्म क्या होती है, ट्वेंटी एट। तो यहाँ पे देखो आई की पावर स्क्वायर तो हमने लिखना ही है, ट्वेंटी एट पे पहुंचने के लिए हमें यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, और साथ में इंटू में क्या आएगा, आर्टा। अब यहाँ पे आर्टा स्क्वायर की वैल्यू पुट कर लो, माइनस वन, इसकी पावर फोर्टीन इंटू आर्टा। अब नेगेटिव की पावर इवन है तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, प्लस वन और इंटू आर्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, आर्टा। तो एक रिजल्ट सामने आया है मेरा यहाँ पे, अगर पावर ओड हो तो उसका रिजल्ट पॉजिटिव आर्टा आएगा, अगर पावर इवन हो तो उसका रिजल्ट माइनस वन आएगा। ट्राई करके देखते हैं एक और एग्जांपल। मान लिया आइटा की पावर सिक्सटी टू ले ली भाई, कैसे करें, आइटा का क्या करना है, स्क्वायर, और स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी टू पे पहुंच जाए, थर्टी वन पे। अब देखो यहाँ पे आइटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, माइनस वन की पावर थर्टी वन, ओड पावर है तो क्या हो जाएगा, माइनस वन। अभी बताया था मैंने, इवन पावर हो तो माइनस वन रिजल्ट आएगा, ओड पावर हो तो आर्टा रिजल्ट आएगा। क्लियर है, रटना नहीं है, मैंने समझाया है, बस आपको समझ में आना चाहिए। यही दो रिजल्ट आएंगे हमारे। I hope ये चीज आपको अच्छे से क्लियर हो चुकी है। अब बात आती है अगर मान लिया हमारे पास कोई नेगेटिव टर्म आ जाए, कि भाई कोई भी नेगेटिव टर्म है उसके हम किस तरीके से करेंगे। जैसे मान लिया आ जाए आइटा की पावर माइनस का सेवन आ गया, तो इसको क्या किया जाएगा, सबसे पहले वन बाय आर्टा की पावर सेवन करेंगे, इसको रेशनलाइज करेंगे, मतलब एक तरीके से आइटा की पावर सेवन से मल्टीप्लाई, आइटा की पावर सेवन से ही डिवाइड। इसको आगे क्या लिखेंगे, आइटा की पावर सेवन अपॉन में आइटा की पावर क्या हो जाएगा यहाँ पे सेवन और सेवन फोर्टीन।
अब इसको देखो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, आर्टा की पावर सेवन को अलग करेंगे, आर्टा की पावर फोर्टीन को अलग। सेवन को क्या क्या लिख सकता हूं मैं, आर्टा की पावर टू का थ्री इंटू आर्टा अपॉन में फोर्टीन को कैसे लिख सकता हूं, आर्टा का स्क्वायर की पावर सेवन। समझ में आ गई, इसको सिंप्लीफाई कर लो। आर्टा स्क्वायर की value minus one, minus one की पावर थ्री इंटू आर्टा अपॉन में माइनस वन की पावर सेवन। माइनस वन की पावर ओड है तो माइनस वन रहेगा, तो माइनस आर्टा आ गया ऊपर, और नीचे माइनस वन की पावर सेवन है तो नेगेटिव माइनस वन आएगा, तो ये आ गया माइनस से माइनस कैंसिल, तो क्या सॉल्यूशन आ गया इसका, आर्टा। समझ में आ गई बात, क्लियर हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। अब रह गई हमारी दो टर्म, एक एडिटिव इनवर्स और एक मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। अब एडिटिव इनवर्स किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे वो देख लेते हैं। एडिटिव इनवर्स किस तरीके से निकालेंगे, अब आप जल्दी से सोच के बताओ एडिटिव इनवर्स आपने कौन सी क्लास में सीखा था, सोचो जल्दी से। एट्थ क्लास का फर्स्ट जो चैप्टर था, फर्स्ट एक्सरसाइज, उसमें एडिटिव इनवर्स भी और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी दोनों थे। अगर नहीं याद है तो हम यहाँ पे थोड़ा सा रिमाइंड करते हैं। देखो अब हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर क्या हुआ, z is equal to मान लिया हमारे पास नंबर है टू प्लस फाइव आयोटा या फिर कोई भी और नंबर है। इसका एडिटिव इनवर्स कैसे करेंगे, इसको नेगेटिव कर दो, माइनस का z, means इसको नेगेटिव टर्म बनाना है, minus of two plus five iota. इसको अगर ओपन करके लिखना चाहो तो कैसे लिखेंगे, माइनस को अंदर ले जाओ, माइनस का टू माइनस का फाइव आयोटा, ये बन गया हमारा एडिटिव इनवर्स। मेन क्या है, जो भी इसके साइन है ना उनको रिवर्स कर दो, चेंज कर दो, वो हो जाएगा एडिटिव इनवर्स। लास्ट बात करते हैं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स की। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ये क्या होता है, अब देखो यहां पे हम एग्जांपल लेते हैं z is equal to two plus five iota, यही लेते हैं। इसका रेसिप्रोकल ले लो, वो क्या हो जाएगा multiplicative inverse. Reciprocal means z को क्या लिख दो, वन बाई जेड, तो हमारा जो नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर वो क्या बन जाएगा, one by two plus five iota. अब भाई अब बात आती है कि डिनोमिनेटर में तो हम आर्टा छोड़ नहीं सकते, तो क्या करना पड़ेगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू माइनस फाइव आर्टा से और इसी से डिवाइड। जैसे जैसे रेशनलाइज करते थे सेम प्रोसीजर है, बस यहां पे पॉजिटिव है तो नेगेटिव साइन कर दिया, यहां भी नेगेटिव। ऊपर क्या आ गया टू माइनस फाइव आर्टा, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई कर दी, अपॉन में यहाँ पे a plus b a minus b, तो a square minus b square, तो टू का स्क्वायर माइनस फाइव आर्टा का स्क्वायर।
तो यहाँ पे क्या बन गया, two minus five iota numerator में, डिनोमिनेटर में टू टू जा फोर, माइनस में फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और आर्टा का स्क्वायर आर्टा स्क्वायर। अब आर्टा स्क्वायर दिखते ही आप क्या लिख दोगे, माइनस वन होता है, पुट कर दो भाई। तो ऊपर क्या बन गया, two minus five iota upon में फोर, यहाँ पे प्लस का ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव और फोर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन। तो ये आ गया मेरा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं रहा होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज कॉम्प्लेक्स नंबर का बेसिक्स मैंने यहाँ पे बहुत सारा अच्छे से डिफाइन कर दिया है। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो मुझे कमेंट करके पूछें। अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर करने में हेल्प कीजिए। Thank you students for watching this video. Thanks.